बसंत पंचमी पर्व पर पतंग उड़ाकर लोगों ने खूब आनंद उठाया, लेकिन पतंग में लगी चाइनीज डोर ने आसमान में उड़ रहे दर्जनों परिंदों की या तो जान ले ली या उन्हें गंभीर रूप से घायल कर दिया। बता दें कि बसंत पंचमी पर युवाओं और बच्चों का मनोरंजन पक्षियों का दम घोट रहा है। युवाओं ने जहां बसंत पंचमी पर खूब पतंगबाजी की, वहीं पतंग डोर से परिंदों पर भी घातक प्रहार रहा। हैरान कर देने वाली बात तो ये भी सामने आई है कि जिस चाइनीज मांझे का प्रयोग लोगों ने धड़ल्ले से किया, उसी मांझे पर लिखा हुआ था कि पतंग उड़ाने के लिए प्रयोग नहीं करें, फिर भी लोगों ने इस मांझे को खरीदा। लेकिन यहाँ ये भी बड़ा प्रश्न उठता है कि प्रशासन ने भी इस ओर ध्यान नहीं दिया। प्रशासन मूक दर्शक बनकर देखता रहा और दुकानदार धड़ल्ले से चाइनीज डोर को बेचकर चांदी कूटते रहे। अगर प्रशासन चाहता तो चाइनीज डोर को पूरी तरह से बिकने पर रोक लगा सकता था। प्रशासन की अनदेखी के चलते हजारों पक्षी या तो मौत का शिकार हो गए या फिर घायल हो गए। बसंत पंचमी पर पतंगबाजी के चलते कई पक्षियों को जहां अपने पंख और पांव गंवाने पड़े, वहीं कई पक्षियों को अपनी जान से हाथ धोना पड़ा। हालांकि इसी बीच एक ऐसी संस्था जो इन बेजुबान पक्षियों के लिए किसी दवा खाने से कम नहीं है, ने जहां इन्हें दवाई के साथ साथ खाने के लिए दाना भी उपलब्ध कराया, वहीं उनका उपचार भी कर रही है। जी हां, करनाल के सेक्टर 6 में बने जीवो मंगलम संस्था इनका ध्यान रखती है। यहाँ घायल पक्षियों की अच्छे से देखभाल की जाती है, वो भी केवल मानवता के नाते, क्योंकि इंसान का दर्द तो सब समझते हैं, लेकिन बेजुबान पक्षी का दर्द कोई नहीं समझता। घायल पक्षियों को सेक्टर 6 में इलाज के लिए लाया गया, जहां जीवो मंगलम संस्था की ओर से इनका इलाज किया जाता है। ठीक होने पर उन्हें आसमान में फिर से उड़ान भरने के लिए छोड़ दिया जाता है। जीवो मंगलम संस्था के पदाधिकारियों की माने तो उनकी संस्था कई साल से बीमार और घायल पक्षियों का निःशुल्क इलाज कर रही है। सैकड़ों पक्षियों का इलाज संस्था की ओर से चल रहा है। उन्होंने बताया कि हजारों पक्षियों का वो इलाज कर चुके हैं। पक्षियों से लगाव होने के बाद वे शाम को 2 घंटे सेक्टर 6 में पक्षियों का इलाज करते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि समाज के लोगों को जागरूक होने की जरूरत है। बाजार में आने वाली चाइनीज डोर का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना चाहिए।
का त्यौहार था, लोगों ने खूब पतंगबाजी की, लेकिन देखा जाए तो पक्षियों को भी काफ़ी नुकसान हुआ है।
मैं साध्वी संतोष जीवमंगलम 143 सेक्टर 6 करनाल से बोल रही हूँ, जहाँ की ये 2000 से ही पक्षियों का अस्पताल चल रहा है। हमारी हार्दिक तमन्ना थी दिल्ली के एक्सपीरियंस को देख करके कि बिल्ली कबूतरों को पकड़ लेती थी और चली जाती थी, तो हमें वो तड़फन थी, तो इसलिए हमने यहाँ 2000 में ये चालू करा पक्षियों का अस्पताल। तो 20 साल हो गए हैं इसको चलते हुए। हमारा एक ही एम है कि इनको तंदुरुस्त और खाने से भरपूर रख करके आज़ाद कर दिया जाए, ताकि ये अपनी ज़िंदगी में आराम से आकाश में उड़ान भरें।
रहा कल बसंत पंचमी का उत्सव, लोग बड़ा खुशी से मनाते हैं, चाव से मनाते हैं, लेकिन हम इतना संदेश देना चाहते हैं कि आप अपनी खुशी को अपने तक बरकरार रखें, दूसरे की खुशी को ना छीना जाए। कितने ही परिंदे कल यहाँ आए हैं जीवमंगलम में, जो कि बिल्कुल पंख कट गए हैं, एक का पंजा कट गया है, एक की हड्डी कट गई है, खून टपाटप गिर रहा था। कम से कम 9 पक्षी यहाँ आए कल ऐसी हालात में, और उनका सबका उपचार किया गया। डॉक्टर साहब कल दिन भर रहे यहाँ, सारा उपचार किया गया, दवाई जो भी बीटाडीन वगैरह लगानी थी वो सब कुछ व्यवस्था करी उनकी। अब कितना जी पाते हैं बेचारे वो उनको ही भगवान ही जानता है। लेकिन हम संदेश देना चाहते हैं कि हर व्यक्ति को पतंग की डोरों से अवॉइड रहना चाहिए। हम लोग सड़कों पर जाते हैं, जगह जगह हम पतंग की डोर इकट्ठी कर करके ला के डस्टबिन में डालते हैं। किसी का पैर उलझ जाता है, किसी की एड़ी कटती है, किसी की गर्दन कट जाती है, किसी की बाजू कटती है। तो ऐसे काम में इसको अवॉइड करके ध्यान देना चाहिए कि हम इतनी पतंगबाजी करते हैं, किसी की जिंदगी से खिलवाड़ कर लेते हैं, किसी की जिंदगी की जान चली जाती है, तो ऐसा कार्य नहीं होना चाहिए। ये देश को भी, सरकार को भी ध्यान देना चाहिए कि चाइनीज डोर का तो प्रतिबंध लगाना चाहिए, ताकि ये इतना घायल कर देती है इंसान दोबारा उभर नहीं सकता। पक्षियों की तो जान ही बहुत छोटी होती है, बेचारे मर जाते हैं, 2-4 दिन में सिसक सिसक के चले जाते हैं। एक पक्षी आया था परसों, जिसका यहाँ से गर्दन कट गई है, उसकी सारी नसें हल्का सा ऐसे गर्दन अटक रही थी, तड़प तड़प के सांस लिया, 24 घंटे में दम तोड़ दिया उसने। ऐसी स्थिति बनती है, किसी की जान जाती है हमारा खेल खेलने से, तो ऐसे खेल को अवॉइड किया जाए। हम प्रेम से संदेश देना चाहते हैं कि ऐसा हर व्यक्ति को ध्यान देना चाहिए कि हमारी खुशी के पीछे किसी की जान ना जाए, हम किसी की जान को बख्शें।
तो क्या ये मान लिया जाए कि पतंगबाजी के शौक से कई पक्षियों के पंख कटे, कईयों ने अपने पांव गंवा दिए?
बिल्कुल बिल्कुल, बहुतों के पंख कट गए हैं, पंजे कट गए हैं, हड्डी टूट गई है, तो उनकी जान चली जाए रहे कैसे है, कितनी तड़फन होगी, जिंदगी भर तड़प के रहेंगे। ठीक है, हम अपनी तरफ से इलाज करते हैं, लेकिन फिर भी कितना होगा वो बहुत मुश्किल होता है, लेकिन किसी की जान का ध्यान देना चाहिए, ये एक इंसानियत है।
तो शहरवासियों से क्या कुछ अपील करेंगे आप?
यही अपील करते हैं कि इन दिनों में पतंगबाजी ना की जाए, और अगर कहीं है तो बड़े तरीके से की जाए, सिंपल डोर से की जाए, अपना मनोरंजन करें, हम उसमें बाधा नहीं डालना चाहते, लेकिन किसी की जान न जाए। हमारी यही अपील है कि सड़कों पर डोरें इतनी ढेर इकट्ठी पड़ी रहती हैं, पंजे उलझ जाते हैं, हम भी उलझ जाते हैं, मैं भी उलझ जाती हूँ बार बार जब हम राउंड करने जाते हैं, तो कितनी डोर हम थैली भर के इकट्ठी करके लाते हैं ताकि कहीं एक किनारे किया जाए, उसको किसी को नुकसान ना हो।
मैं तो लेके आया हूँ, पता नहीं ऐसे कितने पक्षी घायल हुए होंगे। कि मैं तो मार्केट जा रहा था, मार्केट में असल में देखा पतंग उड़ रही थी, पतंग से उसके डोर से है ना वो ये ना तो पड़ पड़ लगे, पड़ के गए, कबूतर एकदम नीचे आ गया। तो मैंने देखा भाई कि क्या हो रहा है, दो चार जो लोग थे वो भी इकट्ठा हो गए हैं। तो मैं ये तो मैंने कल पास गया, मैंने फिर उनको बाजरा वगैरह मैंने उसको डाला। मैं सुबह आकर देखा दुकान पर कोई नहीं था। फिर मैंने पता करा कि इनका ऑफिस कहाँ पर है। फिर किसी ने मुझे कहा कि सेक्टर 6 में एक जैन होते हैं, उनको दिया। तो मैं उनको देने गया।
तो कितने लोग थे, किसी ने जहमत नहीं उठाई, आज फिर भी आप ही लेके आए हैं इनको वहाँ यहाँ पे।
ये अपना दिल है बात देखो ना, करने वाला तो ऊपर ऊपर वाला है, फिर भी अपना दिल नहीं माना।
तो क्या कहना चाहेंगे लोगों से, पतंगबाजी करते हैं, चाइनीज डोर का इस्तेमाल भी होता है,
चाइनीज बॉल तो बिल्कुल बंद होनी चाहिए, बिल्कुल एकदम बिल्कुल बिल्कुल बंद होनी चाहिए। अब तो ये बच्चे में पुराने ज़माने की थी, छोड़ दो इनको। लेकिन मैं इतने कहूँगा कि पतंग उड़ाएँ, प्यार से उड़ाएँ, लेकिन डोर सिंपल नहीं। ऐसी डोरों से तो आदमी का नुकसान भी होता है, उंगली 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 कर सकती है।
बेजुबान जानवर भी कई मरते हैं।
अब बेचारे ना तो वो बेजान हमें ना बोल सकते ना कुछ कर सकते। अब ये बेचारा कबूतर था, मार दिया, गिर गया। मैं जा रहा था, मैंने एकदम स्कूटर की ब्रेक मारी, मैं रुका। क्या करता मुझे वो?
तो इलाज के लिए।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।